Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 8 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की PDF फाइल की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दी हूँ, तो उस लिंक पे भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे बनाए गए मेरे द्वारा करेन्ट अफेयर्स की बहुत सारी वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉलो जरूर कर लें। चलिए, और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हाल ही में कौन सा बैंक भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बन गया है? तो हाल ही में भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बन गया है एच डी एफ सी बैंक। ठीक है, आपको बता दें दोस्तों कि एच डी एफ सी बैंक लगातार पाँचवें साल देश का सबसे मूल्यवान ब्रांड रहा है और ब्रांड्स इंडिया टॉप फिफ्टी में टॉप पर रहा है। इसके अलावा आपको बता दें कि दो हज़ार अठारह में एच डी एफ सी बैंक का ब्रांड मूल्य इक्कीस परसेंट बढ़कर इक्कीस पॉइंट सेवन अरब डॉलर हो गया है। और दोस्तों आपको बता दें कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इस सूची में जो तीसरे स्थान पर है, ठीक है, थर्ड नंबर पर टी सी एस, जबकि जो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन यानी एल आई सी पेंशन प्लान से हुए बिजनेस के कारण दूसरे स्थान पर है। तो थर्ड नंबर पर है टी सी एस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और सेकंड नंबर पर है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी कॉर्पोरेशन यानी एल आई सी। तो ये भी आपको फैक्ट याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे एच डी एफ सी की बात हो रही है तो H D F C related fact अक्सर एग्जाम में पूछ ले जाते हैं बैंक और अन्य एग्जाम में। तो आपको बता दूं एच डी एफ सी बैंक का फुल फॉर्म क्या है। एच डी एफ सी का housing development finance corporation, housing development finance corporation. H D F C की स्थापना कब हुई थी? अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में, यानी अगस्त नाइनटीन नाइन्टी फोर में। एच डी एफ सी बैंक का मुख्यालय कहाँ है? हेडक्वार्टर है मुंबई में। वर्तमान एम डी कौन है, मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, प्रबंध निदेशक कौन है? आदित्य पुरी हैं। ठीक है, तो एच डी एफ सी बैंक से रिलेटेड ये फैक्ट आपको याद रखना है। बात करें यहाँ पे आई सी आई सी आई बैंक की, तो आई सी आई का फुल फॉर्म क्या है? Industrial credit and investment corporation of India. क्या है full form? Industrial credit and investment corporation of India. इसकी स्थापना कब हुई थी आई सी आई सी आई बैंक की? तो ये हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे में। और बात करें जो वर्तमान में एम डी और सी ई ओ हैं वो चंदा कोचर, और बात करें नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन वर्तमान में है गिरीश चंद्रा जी। ठीक है, आई सी आई सी आई बैंक के वर्तमान जो नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है गिरीश चंद्रा जी हैं। और आई सी आई सी आई बैंक का मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में। दोस्तों यहाँ पे बात करें एस बी आई बैंक की, तो एस बी आई बैंक से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था। सबसे पहले क्वेश्चन पूछा था एस बी आई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था?
तो एक जुलाई 1955 को राष्ट्रीयकरण किया गया था। और आपको बता दें कि वर्ष 1921 में तीन प्रेसिडेंसी बैंकों के साथ bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रासा को मिलाकर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। यही बैंक आगे चलकर जिसको राष्ट्रीयकरण करके एक जुलाई दो हज़ार, एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसका नाम मिला, ठीक है। तो एसबीआई के बारे में आपको बता दें कि एसबीआई से क्वेश्चन पूछा था कि भारत का सबसे बड़ा सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक यानी सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है, तो वो है SBI, state bank of India. और ये आप याद रखिएगा, इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई में है और वर्तमान जो चेयरमैन है वो रजनीश कुमार। तो भी एसबीआई से रिलेटेड आप फैक्ट याद रखिएगा। बात करें यहाँ पे दोस्तों पीएनबी बैंक की, तो पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं पीएनबी के बारे में दोस्तों। पीएनबी की स्थापना कब हुई थी? 19 मई अठारह सौ चौरानवे को, ठीक है। आपको बता दें कि देश का ऐसा पहला भारतीय बैंक है जो पूर्णतः भारतीयों द्वारा संचालित किया, ठीक है। तो ऐसा पहला भारतीय बैंक जो पूर्णतः भारतीय पूंजी से संचालित था वो पीएनबी था। और इसके जो वर्तमान में सीईओ हैं वो है सुनील मेहता जी, ठीक है, सुनील मेहता है, ठीक है। तो हाल ही में कौन सा बैंक भारत का सबसे बड़ा मूल्यवान ब्रांड बैंक बन गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है H D F C bank. अब दोस्तों यहाँ पे बात बैंक की हो रही है तो आरबीआई से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट बता देता हूँ जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आरबीआई को बता दें कि आरबीआई जो है इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को पाँच करोड़ की पूंजी के साथ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी, ठीक है। आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस के तहत एक अप्रैल 1935 को स्थापना हुई थी और आरबीआई की स्थापना केंद्रीय बैंक बैंकिंग जाँच समिति की सिफारिश पर हुई थी। आपको बता दें हिल्टन यंग आयोग द्वारा अनुशंसा पर आरबीआई का राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था, ठीक है, हिल्टन आयोग की अनुशंसा पर। कब हुआ था राष्ट्रीयकरण? एक जनवरी 1949 में, ठीक है। तो ये फैक्ट आप बहुत याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। आरबीआई के जो प्रथम गवर्नर थे दोस्तों वो थे ओसबॉर्न स्मिथ। ये बहुत इंपॉर्टेंट और यूनिक फैक्ट है। आरबीआई के जो प्रथम गवर्नर थे वो थे ओसबॉर्न स्मिथ, लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा स्वतंत्रता के समय आरबीआई गवर्नर थे सी सी डी देशमुख, ठीक है, सी डी देशमुख थे, ठीक है। और आपको बता दें कि जो वर्तमान चेयरमैन है आरबीआई के वो है उर्जित पटेल, ठीक है, उर्जित पटेल वर्तमान में आरबीआई के चेयरमैन है। तो ये भी फैक्ट आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हाल ही में कौन सा बैंक भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बैंक बन गया है? एचडीएफसी बन गया है। और सेकंड नंबर पर है टीसीएस, थर्ड नंबर पर है एलआईसी, ठीक है। चलिए इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों यदि आप रेलवे Group D एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए बता दूँ, एल बुक पब्लिशर द्वारा एक रेलवे Group D एग्जाम के लिए बहुत अच्छी PDF फाइल बुक तैयार की गई है। रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, मात्र तीस रुपये की बुक है, थर्टी रुपीज़ की बुक है। उसमें आपको सारे सेक्शन जो कवर हो जाएंगे। तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया हूँ, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप बुक परचेज कर सकते हैं। बहुत अच्छी बुक है रिवीजन के लिए, क्योंकि टाइम कम बचा है तो रेलवे के एग्जाम से बहुत अच्छी बुक है वो, उसमें काफ़ी सारे सेक्शन है कवर किए गए हैं, ठीक है। तो देख लें आप, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है?
दोस्तों, हाल ही में एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक यानी मैनेजिंग डायरेक्टर किसको नियुक्त किया गया है? अंशुला कांत को। किसको? अंशुला कांत को, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि अंशुला कांत को एसबीआई का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है और इस पद पर जो है तो bank bureau, bank board bureau द्वारा उनके नाम की सिफारिश की गई थी। आपको बता दें बी श्रीराम के इस्तीफे के बाद एसबीआई में एमडी का पद खाली हो गया था, जिन्होंने आईडीबीआई बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में पदभार संभाला है, ठीक है। तो हाल ही में एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? नियुक्त किया गया अंशुला कांत को। दोस्तों, यहाँ पे बात करें जी सतीश रेड्डी की, तो आपको बता दें जी सतीश रेड्डी को भी हाल ही में जो है तो डीआरडीओ का जो तो नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है किसको? जी सतीश रेड्डी को, ठीक है। नियुक्ति से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप याद रखिएगा जी सतीश रेड्डी को हाल ही में डीआरडीओ को नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। क्या है full form? Defence research development organisation. इसकी स्थापना कब हुई थी डीआरडीओ की? 1958 में स्थापना हुई थी डीआरडीओ की। इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में, ठीक है। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है दिल्ली में। वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? तो बात करें रक्षा मंत्री, वर्तमान रक्षा मंत्री निर्मला सीतारामन जी। यहाँ पे बात करें रेखा शर्मा की दोस्तों, तो वर्तमान में रेखा शर्मा जी राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। इनको अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। तो राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा। बात करें यहाँ पे अरिजीत बसु की, इनको भी जो तो अभी हाल ही में एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया था, ठीक है। तो हाल ही में एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? यह नियुक्त किया गया अंशुला कांत को। और इसके अलावा आपको बता दें कि जो आपको बताया हूँ कि इस श्री राम के, बी श्री राम के इस्तीफे के बाद जो थे एसबीआई में एमडी का पद खाली हो गया था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और एसबीआई के बारे में तो मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही। अगला क्वेश्चन है, आपूर्ति मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? दोस्तों आपूर्ति मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है पीयूष गोयल ने, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि रेल मंत्री श्री पीयूष गोयल ने भारतीय रेलवे की ई खरीद प्रणाली संबंधी आपूर्ति मोबाइल ऐप जारी किया है, ठीक है। इसके अलावा इस ऐप में भारतीय रेल की ई संविदा और ई नीलामी संबंधी गतिविधियों के आंकड़े और सूचना उपलब्ध हैं और ऐप के साथ भारतीय रेलवे की ई खरीद प्रणाली का यूजर मैनुअल भी प्रदान किया गया है। तो आपूर्ति मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया? इसका राइट आंसर जाएगा भारत के रेल मंत्री श्री पीयूष गोयल द्वारा लॉन्च किया गया है। भारत के पहले वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन मूव का उद्घाटन किसने किया? तो भारत के पहले वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने नई दिल्ली में भारत के पहले वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है। और आपको बता दें कि पांच विषयों के साथ व्यापक चर्चाओं में विद्युतीकरण और वैकल्पिक ईंधन से लेकर सार्वजनिक परिवहन को पुनर्निर्मित किया गया है और नीति आयोग द्वारा हितधारकों को दो दिवसीय बैठक आयोजित की गई है। आपको बता दें कि शिखर सम्मेलन विचार विमर्श के लिए पांच व्यापक विषय विद्युतीकरण और वैकल्पिक ईंधन, सार्वजनिक परिवहन, माल परिवहन और रसद और डेटा विश्लेषकी और गतिशीलता की पुनर्निर्मित करना है, ठीक है। और ग्लोबल मोबिलिटी शिखर सम्मेलन दुनिया भर में दो बाईस सौ से अधिक प्रतिभागियों की भागीदारी वाला अपनी तरह का पहला सम्मेलन है, ठीक है। तो भारत के पहले वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन मूव का उद्घाटन किसने किया है? इसका राइट आंसर आएगा दोस्तों option A, option D Narendra Modi ji, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। बेंगलुरु स्पेस एक्सपो के कौन से संस्करण का उद्घाटन हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी छठा संस्करण, ठीक है। देखिए आपको बता दें, कर्नाटक में बेंगलुरु में इसरो के जो अध्यक्ष हैं डॉक्टर के सिवान ने द्विवार्षिक बेंगलुरु स्पेस एक्सपो के छठवें संस्करण का उद्घाटन किया है और इस तीन दिवसीय कार्यक्रम में भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम में उद्योग भागीदारी का प्रदर्शन किया गया। और इसरो के अध्यक्ष जो डॉक्टर के सिवान ने संबोधित किया कि इसरो निजी उद्योगों के लिए छोटे उपग्रहों के साथ पीएसएलवी और स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के निर्माण की पेशकश करना चाहता है। इसके अलावा दोस्तों बता दें कि पीएसएलवी लॉन्च व्हीकल के निर्माण के लिए 10,400 करोड़ रुपए की राशि निर्धारित की गई है, जिसमें 9,000 करोड़ रुपए के उत्पादन को निजी उद्योगों को दिया जाएगा। और फ्रांस भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों के लिए अंतरिक्ष दवाएं प्रदान करेगा, जो भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान का हिस्सा होंगे। तो बेंगलुरु स्पेस एक्सपो के कौन से संस्करण का उद्घाटन हुआ है? राइट आंसर ऑप्शन डी छठा। और जो वर्तमान में इसरो के चेयरमैन है वो कौन है? डॉक्टर के सिवान, अध्यक्ष हैं डॉक्टर के सिवान। तो फैक्ट भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत श्रीलंका संयुक्त अभ्यास सीनेक्स 2018 कहाँ शुरू हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन बी श्रीलंका में। आपको बता दें कि भारतीय नौसेना के जहाज और विमानन श्रीलंकाई नौसेना के साथ त्रिनामोली में आयोजित होने वाले संयुक्त अभ्यास श्रीनेक्स 2018 में भाग लेने के लिए श्रीलंका पहुंचे और समुद्री क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने और दोनों नौसेनाओं के बीच परस्पर विश्वास और अंतःक्रियाशीलता को मजबूत करने के लिए यह अभ्यास पहले अर्धवार्षिक रूप में आयोजित किया जाता था, जो कि इस वर्ष एक वार्षिक अभ्यास के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों, श्रीलंका की जो राजधानी है, एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है, जबकि कॉमर्शियल राजधानी कोलंबो। बात करें श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर की तो रानिल विक्रम सिंह वर्तमान में हो। प्रेसिडेंट की बात करें तो मैत्रीपाल सिरिसेना। श्रीलंका का प्राचीन नाम था सीलोन और वर्तमान में जो करेंसी है श्रीलंका की वो है श्रीलंकाई रुपया। वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? मैत्रीपाल सिरिसेना। तो भारत श्रीलंका संयुक्त अभ्यास श्रीलंका दो अठारह कहाँ आयोजित हुआ? श्रीलंका में। चलिए अब देख लेते हैं कल का उत्तर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय महिला उद्यमी शिखर सम्मेलन दो अठारह का आयोजन कहाँ किया गया? उसका दोस्तों राइट आंसर था ऑप्शन है नेपाल में, ठीक है। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में बीएसएनएल का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। साथ ही साथ बीएसएनएल से रिलेटेड सारी जानकारी और ब्रांड एम्बेसडर जो आपको बताया था एक्स्ट्रा फैक्ट वो आपको लिखना है, डिटेल में लिखना है और सभी लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। बहुत कम लोग कमेंट करते हैं। और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, इसे ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ सारी स्टडी और फेसबुक ग्रुप में। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह नोटिफिकेशन मिलता रहे। और रेलवे Group D के लिए वो बुक देख लीजिएगा, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। काफ़ी अच्छी बुक है रिवीजन करने के लिए, सारे सेक्शन कवर है।
ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।